छह चीजें जिन्हें अगर आप फॉलो करें तो job interview में सक्सेस निश्चित है। सबसे पहली चीज कि job interview के लिए आप ड्रेस कैसे कर रहे हैं, बात करते समय आप कितने फॉर्मल है, इन चीज़ों का जो है आप ध्यान दीजिए। जनरली मैं एडवाइस देता हूँ कि थोड़ा सा फॉर्मल ही रहे तो सही है। बहुत ज़्यादा आप जो है अपने नेचुरल सेल्फ हो जाएंगे मेरी तरह तो थोड़ा सा हो सकता है सामने वाला घबरा जाए कि ये बंदा बहुत कैजुअल है। और जब आप ड्रेसिंग भी कर रहे हैं, थोड़ा सा ओवर ड्रेस करें आप, थोड़ा सा कैजुअल रहे तो भी बात अच्छी है। वो दिखाता है, दर्शाता है कि आप एफर्ट मार रहे हैं। एफर्ट कैसे मार रहे हैं? कुछ ऐसे जैसे कि मैं भी अच्छे से ही ड्रेस्ड हूं। Do you agree? No? Now do you agree? दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप जो है किस शहर से हो और आप fresher हो या Experienced कैंडिडेट हो, मुझे जो है कमेंट करके बताइए। आगे आने वाले वीडियोस में जो है मैं इसके बेसिस पर जो है और अच्छा कंटेंट बनाऊंगा। ओके, थैंक्स। ओके, सो दूसरी जो चीज है वो है कि आपका जो रेज्यूमे है, रेज्यूमे आपको interview तक पहुंचाता है। तो रेज्यूमे में ही कई ऐसी चीजें होती है जिसके ऊपर से आप सेलेक्ट और रिजेक्ट हो सकते हैं। आपके रेज्यूमे का जो डिजाइन है उसे आपको प्रोफेशनल रखना है। रेज्यूमे जो है आप पीडीएफ फॉर्मेट में ही भेजेंगे सामने, और रेज्यूमे के अंदर जो है क्या चीज़ें लिखनी है, कैसे लिखनी है, इसके बारे में कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान देना है। कुछ चीज़ें मैं आपको क्विकली बता देता हूँ, लेकिन कई सारे डिटेल वीडियोस भी मेरे हैं रेज्यूमे के ऊपर, उसे भी आप देखिएगा। तो पहला तो जो है रेज्यूमे को बहुत ज़्यादा लंबा और बोरिंग नहीं बनाना है। अच्छे से अच्छे रेज्यूमे एक पेज में खत्म हो जाते हैं। दूसरा, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है या किसी भी तरह का प्रोजेक्ट या एंटरप्रेन्योरियल एक्सपीरियंस है तो उसे सबसे ऊपर आप लिखिए और अपने एजुकेशन को नीचे लिखिए। तीसरा, आपके पास कोई अगर हार्ड स्किल्स है, कोई सॉफ्टवेयर आप जानते हैं, कोई चीज़ आप जानते हैं, तो उसे भी जो है आप ज़रूर मेंशन कीजिए। अब मैं आपको रेज्यूमे के बारे में बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। एक सॉफ्टवेयर है जो मैं यूज़ करता हूँ, पीडीएफ एलिमेंट्स। ये जो wondershare का सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करके आप पीडीएफ को एडिट कर सकते हैं। तो अगर आपके पास अपना ही कोई पुराना रेज्यूमे पड़ा है जो एडिट करके आपको यूज़ करना है, लेकिन वो पीडीएफ में है, पीडीएफ तो आसानी से एडिट नहीं होता है, या फिर किसी मित्र का अच्छा सा पीडीएफ आपको मिला है, एक आध लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में रखूंगा, तो उसे भी जो है आप इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करके एडिट कर सकते हैं। तो चलिए इस सॉफ्टवेयर का मैं आपको एक क्विक डेमो भी दे देता हूँ। ये जो पीडीएफ एलिमेंट्स सॉफ्टवेयर है, इसको काफ़ी सारे प्रोफेशनल्स यूज़ करते हैं। अकाउंटिंग हो, लीगल हो, मार्केटिंग हो, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में इसका बहुत ज़्यादा काम होता है। एक स्पेशल यूज़ जो इसका है वो ये है कि अगर आपके पास कोई भी रेज्यूमे आया है, जैसे कि ये बहुत ही प्यारा सा रेज्यूमे है जिसका सैम्पल जो है मेरे फ्रेंड ने मुझे भेजा है, लेकिन ये पीडीएफ फॉर्मेट में है। इसे अगर मुझे कन्वर्ट करना है वर्ड में या एडिट करना है और अपना रेज्यूमे बनाना है इससे, तो इसे मैं ले जाऊंगा पीडीएफ एलिमेंट्स में। पीडीएफ एलिमेंट्स में ये एक बार ओपन हो गया, उसके बाद जो है आप देखते हैं पीडीएफ टू वर्ड कन्वर्ट करने का ऑप्शन है मेरे पास, पीडीएफ टू इमेज बना सकता हूं मैं, PDF to Excel, PDF to PPT, या फिर यहीं पर जो है एडिट बटन क्लिक करके मैं कह सकता हूं चलिए इसे एडिट कर देते हैं और इसे बना देते हैं मेरा रिज्यूमे। यहाँ पर मैं इस टेक्स्ट को चेंज करूंगा टेक्स्ट क्लिक कर कर, और आप अपना नाम यहाँ लिख सकते हैं। अगर हमें ये इमेज भी चेंज करना है तो हम यहाँ इमेज क्लिक करेंगे, फिर इस इमेज पर हम क्लिक करेंगे और फिर कह देंगे रिप्लेस, और हम हमारी फ़ोटो यहाँ आसानी से डाल सकते हैं। देख रहे हैं आप कितने आसानी से ये पूरा रिज्यूमे जो है हम एडिट कर सकते हैं। या फिर सिंपली इसे जो है वर्ड में कन्वर्ट कर लीजिए। यहाँ देखिए कन्वर्टिंग का प्रोसेस चालू होगा और यहाँ पर जो है अब ये वर्ड फाइल में सेव हो गया है। इसे मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। इस तरह प्रोफेशनल लाइफ में जो है कई सारे जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, पीडीएफ उसे एडिट करना होता है, साइन करना होता है, ब्रोशर्स बनाने होते हैं, दूसरों के ब्रोशर लेके आपको हो सकता है अपना कुछ कंसेप्ट उस पर लिखना हो और देखना हो वो कैसे लग रहा है, अलग-अलग चीज़ें जो करनी होती है आप बड़े ही आसानी से जो है इस सॉफ्टवेयर के द्वारा कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। तीसरी चीज़ और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जिस कंपनी में आप interview देने जा रहे हैं उस कंपनी के बारे में पूरी रिसर्च करके जाइए, और जिस व्यक्ति से आप मिल रहे हैं interview के लिए उनके बारे में भी पूरी रिसर्च करके जाइए। उनका नाम गूगल कीजिए, यूट्यूब पर उन्हें सर्च कीजिए, उनके वीडियोस देखिए, उनके ब्लॉग्स पढ़िए, उनका लिंक्डइन चेक कीजिए, उनके लिंक्डइन पोस्ट कैसे है देखिए, अगर वो ट्विटर पर है तो उनके बारे में वहाँ पढ़िए। जितना ज़्यादा आप उनके बारे में रिसर्च करके जाएंगे उतना ज़्यादा आप रेलेवेंट रहेंगे उस interview में, आप डायनासोर जैसे नहीं दिखेंगे। चौथी चीज़ और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो ये है कि सैलरी की जो डिस्कशन है, वेतन की जो बात होनी है वो उन्हें स्टार्ट करने दीजिए, आप स्टार्ट मत कीजिए। ये एक बहुत ही बेसिक सा एटिकेट है कि आप जो है पहले बात करेंगे किस बारे में, इस बारे में कि काम क्या है, काम कैसे होगा, क्या मैं इस काम के लिए फिट हूँ। आपने जो है जब अप्लाई किया था job, आपको एक कुछ आइडिया तो होगा कि उन्होंने सैलरी रेंज क्या डाला है, या आपको पता है कि सैलरी रेंज आपके job के लिए क्या होता है, उसके बारे में भी रिसर्च कीजिए। सैलरी निगोशिएशन के भी मेरे कई सारे वीडियोस हैं, लेकिन interview के समय सैलरी कितनी मिलेगी, या आप ओपन मत कीजिए interview, अच्छा सैलरी कितनी है, आप पहले काम के बारे में बात कीजिए, कंपनी क्या करती है उसके बारे में बात कीजिए, आपका करियर ग्रोथ क्या होगा उस बारे में बात कीजिए। सैलरी जो है थोड़े टाइम में वो खुद ही आपसे डिस्कस करेंगे अगर उन, उन्हें आप में इंटरेस्ट हो तो, क्योंकि अगर उन्हें आपको job देना है तो ऑफकोर्स वो सैलरी की बात करेंगे। तो जब वो आपको ऑफर दे रहे हैं, जब आपसे वो पूछ रहे हैं कि आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है, तब सैलरी का डिस्कशन जो है चालू कीजिए। पांचवी जो चीज़ है वो ये है कि लिसन केयरफुली, अच्छे से सुनिए, अपने सुनने की क्षमता को जो है बढ़ाइए। सुनना क्या होता है? सुनना ये होता है कि सामने वाला जो कह रहा है उसे आप एब्जॉर्ब कीजिए, ना कि आप ऐसे सुने या ना कि आप ऐसा एटीट्यूड रखें कि बस ये इसने क्या बोला मुझे ये जवाब देना है, मुझे ये जवाब देना है। आपका अगर ध्यान इस बात पर है कि आपको जवाब क्या देना है तो सामने वाला क्या कह रहा है ये तो आप सुन ही नहीं रहे हो। तो आप जो है सामने वाला जो कह रहा है उसे सुनो, उसे समझो, आपका जवाब देने के पहले उसे प्रोसेस करो, थोड़ा सा पॉज लो, थोड़ा सा थम जाओ, चलेगा। क्योंकि जब आप सामने वाले को अच्छे से सुनेंगे, आप कई सारे ऐसे सटल कुछ ऐसे हिंट पकड़ेंगे जिससे जो है पूरा interview बदल सकता है। हो सकता है आपके पास्ट एक्सपीरियंस के बारे में वो कुछ पूछ रहे हैं, या हो सकता है आपके रिज्यूमे में कुछ था जो उन्होंने हल्के से मेंशन कर दिया, उस टॉपिक को पकड़कर आप उसके बारे में क्लैरिफाई कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। तो ये जो होता है इंपॉर्टेंट होता है कि आप सामने वाले को सुनो, सामने वाला क्या सोच रहा है वो आपको शब्दों में ही बता रहा है, लेकिन वो छोटे छोटे हिंट्स होते हैं। आपको बॉडी लैंग्वेज समझना है, आपको छोटे छोटे टॉपिक्स को जो है पकड़ना है, उनके कोई शब्द निकले उनके मुंह से, आप उसके बारे में सवाल पूछ सकते हैं, सर आपने वो कहा था उसके बारे में थोड़ा और बताएंगे, या I would like to clarify X Y Z चीज़ जो मेरे रेज्यूमे या पास्ट एक्सपीरियंस में है। तो ये जो कन्वर्सेशन है अच्छे से करने के लिए सुनना पड़ता है। आप पर्सनल क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करते हो? क्या आपकी कोई खुद की पर्सनैलिटी है, या आप सिर्फ एक रेज्यूमे हो जिससे वो बात कर रहे हैं? क्या आप एक रोबोट हो जो अपने सिर्फ वर्क के बारे में बात करता है, कुछ पर्सनल चीज़ के बारे में बात नहीं करता है? क्या आप अपने हॉबीज़ के बारे में बात कर सकते हैं? क्या आप कौन हो, आपके बिलीफ्स क्या है वर्ल्ड में, इसके बारे में आप कुछ सामने से बता सकते हो। जो सबसे अच्छे व्यक्ति मैंने देखे हैं, जो व्यक्ति मेरे सामने मेरी लाइफ में fresher से लेके बहुत ज़्यादा आगे तक गए हैं, उनमें मैंने ये एक क्वालिटी देखी है कि वो जो है अपनी पर्सनैलिटी लेकर आते हैं interview में। वो जो है एक रियल ह्यूमन बीइंग होते हैं, उनसे आप बात कर सकते हो, वो एक इंटेलिजेंट बीइंग होते हैं। वो ये नहीं सोच रहे कि ये एग्जाम है, मुझे सही पत्थर फेंकने और पास करना है ये एग्जाम। वो एक कन्वर्सेशन कर रहे हैं, वो ऑथेंटिक होते हैं, वो रियल होते हैं। तो please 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 be vibrant, be real, talk to the interviewer, don't be a robot. एक और मैं आपको बोनस देता हूँ, आप इंटरव्यूअर से interview के समय सवाल पूछ सकते हैं, आप भी कुछ चीजें पूछ सकते हैं, क्लैरिफाई कर सकते हैं। अगर आपको कंपनी के बारे में कुछ जानना है, कंपनी काम कैसे करती है, कंपनी पैसे कैसे कमाती है, कंपनी के क्लाइंट्स किस प्रकार से काम डिमांड करते हैं, या बाकी लोगों की ग्रोथ कैसी रही है कंपनी में, या आपके डिपार्टमेंट में और क्या-क्या होता है, इन चीजों के बारे में अगर आप जानना चाहते हो, आप क्यूरियस हो, तो पूछ लो। मन ही मन कुछ अज्यूम ना करो, वो आपको जवाब देंगे, बड़े ही खुल के जवाब देंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे next time. I hope this helped you. See you.